हेई गाईज असलाम हो अलेकुम कैसे हैं आप सब आज है फ्राइडे फ्राइडे यहनी चुट्टी चुट्टी यहनी सेर सपाटा जी हाँ तो आज हम लोग जाने वाले पिकनिक एक बहुती मस्त वाव जगा तो बस अभी हम नाश्टा कर रहे हैं नाश्टे में हैं गुजिय कड़कपाव चाय और इसके बाद जय है मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या तयारी करी हूँ पिकनिक जाने के लिए हम लोग छे पैमिलीज जा रही है तो जो है छे फैमिलीज के हिसाब से सामान भी उतना ही रहता है तो आई हम दिखाती हूँ आपको तयारी तो सामाने सब घर से ले जाते हैं, सैलेड ये भी वहीं पे बैटके काटेंगे पाणी की बॉट्ल को थां रखते हैं, और बार्वीक्यु चाहे नहीं बन सकते हैं, तो हम लोग चाय का सामान ले जा रहे हैं और यह है गैस में रख्यों कि आरी सा खाना ना बनाना हो अगर तो छुपके बना लूँगी यह पेपसी वेपसी है, सैलेड के लिए कैरेट्स हैं और यहां मैंने रायता बनाई हूँ और यह मुझे मिला था, यह मेरे हिस्से में आया था, रायता और यह हरी मटर भी जो है मुझे ही मिली थी तो मैं हरी मटर बना के ले जा रही हूँ और इसके अलावा यह सारी तयारी हो गई है इसके अलावा वहां पे सारी चेर्ज और सारा सामान वहां पे भी हम लोग ने सब इखटा रख लिए हैं बस पूरी तैयारी हो जुगी है बस नाश्टा करके हम लोग निकलेंगे और ये इसको देख लीजे इनका आइपैडी मी छूट रहा है हाथ से चलना है कि नहीं और ये प्यों से समखो नहीं है समाने को अपे ना बाना आका लो देखा तो फाइनली हम लोग पहुच गए हैं अपनी पिकनिक स्पोट पे और मेरे हजबेन यह सारा सामान निकालने में लगे पड़े हुए हैं बाइदेवे मैं आप लोगों को बता दू कि हम लोग की ग्रूप में चो औरते हैं वो इतनी सूपर आक्टिव हैं सारी जगा घूमने फिरने की हमी लोग डिसाइड करते हैं सारा मेन्यू हमी लोग डिसाइड करते हैं सारा खाना वाना हमी लोग बना के ले जाते हैं आदमी लोग की कहा बसकी बात है यह सब तो बस ये लोग ड्राइब करते हैं और हम लोग को पिकनिक स्पॉर्ट पे ले की आते हैं तो यहां पे हम लोग 6 फामिली जाई हैं और मुझे ऐसा लगता है कि पिकनिक में जब तक close friends ना होना तो पिकनिक का मज़ा ही नहीं आता है तो यह जगा का नाम दिबल हिस्न है और यह दिबबा में है करीब हम लोग को देर घंटा लगा है दुबई से यहां आने में और यह सामने आप देख रहे हैं पेड की नीचे ठंडी ठंडी छाओं जो ले रहे हैं वो पूरा हमी लोगा खांदान है यहां से पहुँच चुके हैं बस हम लोगा वेट हो रहा है जब हम फ्रेंस सारे जमा होते हैं न तो हम लोग बहुत सारे गेम्स खेलते हैं दमशराज खेलते हैं लूडो खेलते हैं बहुत सारे गेम्स खेलते हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहीएगा यह जो एक्सकवेडर आप देख रहे हैं इसको देख के ना मुझे बिल्कुल जैसे कारगिल पते नहीं क्यों कारगिल मुवी याद आ जा रही है और यह जो है ना पत्थर के उस पार जो आप देख रहे हैं वो उमान स्टार्ट हो जाता है वो बाउंट्री है वो बॉर्डर है उमान का और यहाँ पे लड़कों ने अपनी टीम बना रखी पूरा ग्रूप लड़कों का रेडी है और स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन के इन बहुत जबदस, neat and clean बीच है और यह है लड़कियों का ग्रूप और चलिए अब मैं आपको यहाँ का साफ सुतरा बीच दिखाती हूं क्या बना रहे हो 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 अच्छा यह किसका है पीच सेट फात्मा बेबी का है फात्मा कहां गई फात्मा इस कमिंग ओक आरिज यहर इस बेबी सेम लाइक यू अगदेज तुम बिमार हो हालत देखें इन लोगों की पूरे मिट्टी में तर बतर हैं जैसा लग रहा है तूफान आया है मिट्टी का जाने दो इन लोग भी आते हैं खेलने के तो हम लोग मना नहीं करते हैं कहते हैं जा सिमरन जी ले अपनी जिन्दगी घर जाके डगड़ डगड़ के निलाऊंगी अब सोच रहें क्यों ना कोड़ी थोड़ी पेट पूजा हो जाए तो ये जो पास्ता देख रहे हैं आप ये मैडम फॉजिया लेके आई हैं बच्चों के लिए बड़े अच्छी इंतिजाम के साथ हम लोग आते हैं बच्चों को तीखा वीखा कुछ लगे ना तो बड़ पती टी बैग एवरीफिंग लाए हैं टीकोजी में दम दे के चाय और फिर हम लोग जो है इसकी बहुत जबदस चाय बनाएंगे अद्रक वद्रक सब कुछ एड़ है इसके अंदर और यहां पर हम लोग गयास जला नहीं सकते हैं क्योंकि बार्बी क्यों अलाउड नहीं है ममनू हैं तो इसलिए हम लोग इसी काम चलाएंगे और इसमें हम लोग दो दो भी सब खौला के घर से लाए थे ताकि एकदम गर्मा गरम कड़क चाय मिले और अब हम लोग खेल रहे हैं दमशराच जिसमें मूवी की आक्टिंग करनी होती है और सामने वाली जो है उसकी टी मैं मैं मुला हीरो बता दो तो अभी बता दू पहली पी चल उसकी आमिर खांटी जो आपिसर फोल्जर के जो होता है अ अ अ अ अ अ अ उसकी मूर्थी मेडल करनल मेडल के ऊपर आ हा सागा अचा वह जो बीकाज नियुक्च कर अ commodity कर नियुकर हाँ चल सबभी चल नियुक्च काने मूर्श कोन मुदा का मूर्श कार दूसर ला कार्ज कौर्टक के बता रहे हैं ऑर्ष्टक हुआ के मुदा हम उसक्सराए दूसरा परि परमपरी परमपरा तरहने की बाथ है परमपर अरे जटो आरे क्या चाहिए यहां पर टिशू यहां बच्चों को देखें कितनी मस्ती करें क्राप पकड़ें यहां बोग बोग टाइनी वन्स बपरी कैसे तुम लोग पकड़ ले रहे हो रहमपी ने बोले था था कि वह इनको आप तब पकड़ें तो हाथ से पकड़ें और यह बिर्यानी शीरी मैडम लेके आई है और इसके साथ जो है सालेड है जो मैंने आपको घर में दिखाया था वह हम लोग ने यहीं में बैटके काटे हैं और यह नशीद मैडम लेके आई है मटन बिर्यानी और यह स्पाइसी है बड़ों के हिसाब से तो बस फ्रेंड्स आज का व्लोग इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा लाफिस